हेलो दोस्तों, S.k Electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, अच्छे रहोगे। दोस्तों ये वीडियोकॉन की मेरे पास 24 इंच की एलईडी tv Repair होने के लिए आई है। इसमें समस्या है कि ये स्टैंड बाय से रिलीज़ नहीं हो रही, मतलब कि जैसे रेड बल्ब इसमें ग्लो करता है, लाइट जो वो जली रह रही है, रिमोट से भी ऑन नहीं हो रही है, बटन से। देखिए इसका वायर है, मैं आपको पहले लगा के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने देखिए वायर लगा दिया है और इसमें रेड लाइट यहाँ पे आ चुकी है कोने में। और ये इसका वीडियोकॉन का रिमोट है। और देखिए रिमोट भी मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए रिमोट भी ओके है, रेड वाला बटन ऑन करने का पावर का बिल्कुल ओके है। देखिए ठीक है, रिमोट ओके है हमारा, इसी का रिमोट है। और जैसे ही हम इसे ऑन करने की कोशिश कर रहे हैं, देखिए खूब दबा रहे हैं, देखिए अच्छे से देख लीजिए, देखिए पूरा दबा रहा हूँ बटन को अच्छे से, ये ऑन नहीं हो रही, वरना एक बार में ही दोस्तों एलईडी टीवी ऑन हो जाता है। तो दोस्तों ऑन नहीं हो पा रही है हमारी, यानी स्टैंड बाय से रिलीज़ नहीं हो पा रही है। तो दोस्तों इसमें ऐसा क्या फॉल्ट है वो खोल के देखें, किस वजह से आता है वो देखेंगे। अब मैं यहाँ पे साइड का जो की है पावर वाली वो भी दबा रहा हूँ, उससे भी हमें कोई भी फ़र्क इस पर पड़ नहीं रहा है। तो हम इसको दोस्तों खोल के देखते हैं ऐसी क्या समस्या है इसमें और क्या क्या आपको करना चाहिए। तो मैं ज़रा कैमरे को सेट करता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। तो मैंने कैमरा सेट किया, अब मैं इसके सभी पेज पहले खोल लेता हूँ दोस्तों। इसके मुझे सब पेज जल्दी जल्दी खोलने होंगे, मैं आपको बिल्कुल भी समय वेस्ट नहीं करूँगा, बिल्कुल जो टॉपिक है वही बताऊँगा जो मेन है। तो दोस्तों हमारे चैनल पर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लो यार, आपने कर रखा है पहले ही ऑलरेडी हमारे सब्सक्राइब हो तो बहुत अच्छी बात है, जिसे नहीं कर रखा वो कर लो। और जो हम वीडियो को देख रहे हो अच्छी लगे तो लाइक करना दोस्तों, पर लेकिन डिसलाइक मना करना दोस्तों, हमारा डिमोटिवेट होता है इससे हम, अगर आप डिसलाइक करते हो। और अच्छी लगे तो कमेंट ज़रूर करना, ठीक है। बैक कवर उतार देंगे दोस्तों, यहाँ पे मेन लीड के वायर हटा देंगे, अगर स्पीकर के भी लगे होते इसमें स्पीकर के हटा लेते हैं। तो यहाँ पे हमने उतार दिया बैक कवर, थोड़ा पास ला के हम दिखाते हैं क्या फॉल्ट आता है इसमें से। दोस्तों सबसे पहला इसमें फॉल्ट होता है स्टैंड बाय से रिलीज़ ना होने की वजह से सप्लाई का। सप्लाई की जो अगर किसी वजह से हमारी सप्लाई की वोल्टेज कम ज़्यादा हो, कौन सी सेकेंडरी सेक्शन की, और हमारी जो दोस्तों हमारा फ्लैश आईसी की भी प्रॉब्लम हो जाती है, और हमारी वायरिंग की दिक्कत भी होती है, वायरिंग गल जाए सप्लाई की तब भी। तो दोस्तों ये ये फॉल्ट आता है। पहले यहाँ पे मैं लीड कनेक्ट करता हूँ मैं इसमें, क्योंकि इसमें कनेक्टर वायर लगी हुई थी, मैं यहाँ पे हल्की सी सोल्डिंग कर लेता हूँ और मैं ज़रा आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले ऐसी कंडीशन में दोस्तों हमें क्या चीज़ चेक करनी चाहिए वो दिखाऊंगा आपको करके। तो जो जो मैं आपको बताऊंगा ये फॉलो करिए स्टेप, हंड्रेड वन परसेंट आपकी एलईडी टीवी क्लियर हो जाएगी। अब मैं मेन लीड लगाता हूँ बोर्ड में, सबसे पहले सीरीज बोर्ड में लगाता हूँ या डायरेक्ट लगा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने यहाँ पे इसमें मेन लाइन दी दोस्तों। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, इसकी वोल्टेज चेक करनी होगी, हमारा जो मेन कार्ड है ड्राइवर है, सप्लाई से वहाँ तक आ रही है या नहीं। तो मैं इसे थोड़ा घुमा लेता हूँ आपको।
से आपकी एलईडी को, ये जो एलईडी है थोड़ा घुमा लेते हैं इसको हम। तो हमने यहाँ पे एलईडी टीवी घुमा लिया। अब देखिए मल्टीमीटर को लेना है आपको। पहले मैं ज़रा कैमरे को सेट करता हूँ, बिल्कुल आपको अच्छे समझाऊंगा। देखिए यहाँ ये सप्लाई का कोड आ रहा है मेन बोर्ड में, ठीक है। ये आ गया मेन बोर्ड से दोस्तों हमारा अलग अलग सेक्शन बट रहा है, पाँच वोल्ट, बारह वोल्ट, एस टी बी के पाँच वोल्ट। तो यहाँ पे दोस्तों मेन आई सी मेन आई सी जाके अपना प्रोग्राम सारा काम कर रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो कोड लिखा हुआ है, मतलब जो हमारे वायर हैं इनके कोड लिखा हुआ है, उनका आगे वोल्टेज लिखा है, प्लस पाँच वोल्ट एस टी बी और प्लस पाँच वोल्ट बारह वोल्ट एस टी बी, यहाँ पे फीडबैक मतलब ऑन के लिए। तो दोस्तों ये सब पे हमें कंप्लीट वोल्टेज चेक करने होंगे, आ रहे हैं या नहीं आ रहे। तो मल्टीमीटर को लगा लीजिए बीस वोल्ट डीसी पे, ठीक है। एक इसकी प्रोब दोस्तों ग्राउंड पे रख दीजिए। ग्राउंड का मतलब जो आपके यूएसबी पोर्ट हैं या एंटीना का केबल है, वो लोहे का जो एरिया होता है वो ग्राउंड होता है, उस पर लगा दीजिए। तो इसे कहीं भी हमें एक फंसा देंगे, फंसा दिया, ठीक है। इसके पहले फिर हमें जो ये जिक लगी हुई है मदरबोर्ड पे, पहली पिन पे देखिए वोल्टेज कम आ रहे हैं, दो पॉइंट चौरासी पचासी आ रहे हैं, पर कोई बात नहीं, इससे कोई फ़र्क नहीं। एस टी बी के वोल्टेज देखते हैं जो स्टैंड बाई को रिलीज़ करते हैं। ये तो हमारे ऑडियो कार्ड पे लगे रहे हैं, इसमें पहले ऑडियो मॉड्यूल लगाया था, ऑडियो मॉड्यूल की जाके आप मेरे चैनल पे भी देख सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे स्टैंड बाई की जो वोल्टेज हैं वो हम चेक करेंगे। तो ये तो हमारे नॉर्मल वोल्टेज है, ये भी कम आ रहे हैं, इससे तो कोई दिक्कत नहीं है। पर लेकिन जो एस टी बी के हैं स्टैंड बाई की वोल्टेज है वो पूरे आनी चाहिए, स्टैंड बाई रिलीज होने के बाद बारह वोल्ट आनी चाहिए। तो आगे जो यहाँ पे देख रहे हैं इस पर भी नहीं है कुछ भी, और इस पर भी नहीं है, इस पर भी नहीं है, जबकि दो ग्राउंड है उस पर कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे देखिए एस टी बी की दो चौहत्तर पचहत्तर वोल्ट आ रही हैं, दो पॉइंट चौहत्तर पचहत्तर, ये गलत है। और आगे की तरफ देख रहे हैं यहाँ पे भी ये रिवर्स होकर आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हम बस सिर्फ दो दो पॉइंट चौहत्तर पचहत्तर वोल्टेज देखने को मिल रहा है, और बाकी यहाँ पे कोई वोल्टेज हमें देखिए देखने को बिल्कुल भी नहीं मिल रहे हैं। तो दोस्तों हमारा फॉल्ट हमें अपने आप ही नज़र आ रहा है कि फॉल्ट हमारा कहाँ है। फॉल्ट दोस्तों हमारा सप्लाई में है, क्योंकि जब हमारी सप्लाई का कोई कैपेसिटर फुल जाए या वोल्टेज हमारी वीक हो जाए एस टी बी की, यानी कि स्टैंड बाई से रिलीज होने वाली, तो हमारा दोस्तों ऐसा फॉल्ट बनता है। तो हमें कोई भी वोल्टेज नहीं मिल रही, दो ढाई वोल्ट से ऊपर कुछ भी यहाँ पे नहीं मिल पा रहा है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ सबसे पहले आपको क्या करना है, इस कनेक्टर को बाहर निकालना है। ज़रा मैं आपको दिखाता हूँ बहुत सही तरीके से। तो मेन बोर्ड में से कनेक्टर को बाहर निकालना है, फिर आपका जो सप्लाई सेक्शन है उधर से कनेक्टर को बाहर निकालना है। तो देखिए सप्लाई सेक्शन की तरफ बहुत टाइट लगा हुआ है ये, या तो इसमें दोस्तों स्पार्किंग हुई हो या कोई मतलब गर्म हुआ हो या कुछ भी हुआ हो, मुझे तो अलग अलग गर्म होकर दोस्तों चिपका हो। तो दोस्तों देखिए कितना टाइट निकला, मैंने निकाल दिया केवल, ठीक है। ये पावर पावर है, मतलब इसमें लाइन जाती है हमारी डीसी स्टैंड बाई में सिग्नल वगैरह जो इसके जाते हैं सप्लाई से, इसको सप्लाई देना।
तो अब हम करेंगे क्या, मल्टीमीटर की एक प्रोब ग्राउंड पे सप्लाई की तरफ लाएँ, क्योंकि अब तो बोर्ड में तो कोई मतलब नहीं। और हमें वोल्टेज चेक करनी होगी, कौन सी भाई, जो हमारी एस टी बी की वोल्टेज है और प्लस पाँच वोल्टेज, जैसे यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है साफ साफ, देख लीजिए साइड में जो कोड डले हैं ये इन पिनों का वोल्टेज लिखी हुई है। तो हमें सिर्फ पाँच वोल्ट ओके करनी है पहले, क्योंकि पाँच वोल्ट जब हमारी क्लियर होंगी स्टैंड बाई की और थ्री पॉइंट थ्री वहाँ पे फ्लैश आईसी पे जाएगी और तभी तो हमारी वो ऑन करेगी, सिग्नल देगी से, और हमारी बारह वोल्ट जनरेट होएगी। तो यहाँ पे कंटिन्यू वो अभी यहाँ पे डी सी एच पे ही है और एक इसकी प्रोब ग्राउंड पर रख रखी है मैंने, देखी है, और मैं आगे तरफ चेक करूँ, देखिए फोर पॉइंट कुछ वोल्टेज हमें अभी शो करी थी। अभी मैं ग्राउंड पर अच्छे से लगा के जब वोल्टेज दिखाता हूँ आपको, देखिए देखिए फाइव पॉइंट फाइव वोल्टेज आ रही है मीटर में, देख लीजिए एस टी बी की, देखिए अच्छे से, देखिए फाइव पॉइंट फाइव वोल्ट आ रही है, यानी कि यहाँ पे पूरी वोल्टेज प्रेजेंट है और कार्ड तक हमारी वोल्टेज पूरी प्रेजेंट नहीं जा पा रही है। तो दोस्तों देखिए और वोल्टेज हमारी तब बनेगी एस टी बी की, तो यहाँ पे फाइव पॉइंट फाइव वोल्ट यानी पाँच वोल्टेज पूरी बननी है। और वोल्टेज हमारी जब बनेगी जब हमारा कार्ड रिलीज़ करेगा इसे ऑन करने के लिए, हमारी सप्लाई पूरी ऑन कर देगा ये बारह वोल्ट। और दोस्तों हमारा देखते हैं, क्योंकि दोस्तों जब तक हमारे कार्ड तक पूरी वोल्टेज नहीं जाएगी उसे जब पता नहीं लगेगा कि क्या चल रहा है क्या नहीं, तो वो काम कहाँ से करेगा। सपोज कीजिए आप हो, आपको खाना आधा अधूरा मिलेगा तो काम आप थोड़ा सा करोगे या फिर आप करोगे ही नहीं। कुछ ऐसा ही मशीनरी का फॉल्ट होता है दोस्तों, जब उसको वोल्टेज पूरी नहीं मिलेगी तो वो काम बिल्कुल भी नहीं करेगा, बस दिखावा रहेगा एक तरह का। तो उसमें इसी तरह से दोस्तों हमारा एक दिखावा है, उसमें सिर्फ लाइट दिखा रहा है, पर लेकिन जब स्टैंड बाय से रिलीज़ करने के लिए वोल्टेज उसमें बराबर नहीं है, और जब तक बराबर नहीं रहेंगे तो वो ऑन कहाँ से होगी, और जब वो ऑन करने के लिए वो ही नहीं देगा वोल्टेज प्रॉपर तो आएगी नहीं। तो हमने यहाँ पे दोस्तों सप्लाई की थोड़ी सी पिन साफ़ कर लिया, हमें थोड़ा सा ऐसा लग रहा है जैसे कि ये कार्बन में जा चुकी है, और जिग को थोड़ा सा टाइट लगाएंगे इसको और चेक करके देखेंगे। तो नॉर्मल वोल्टेज है वो तो आनी नहीं चाहिए, एस टी बी की पाँच वोल्टेज आनी चाहिए। तो नॉर्मल वोल्टेज अभी नहीं आनी चाहिए इस पर कायदे में, जो हमारा ये और आईसी जो है ऑडियो वाली आईसी जो, इस पर हमारे पाँच वोल्टेज नहीं आने चाहिए, तभी हमारा कोड सही है। क्योंकि अगर ये इस पर पाँच वोल्ट पहले डायरेक्ट आ जाते हैं तो ऑडियो डायरेक्ट आती रहेगी, तो जब हमारे रिलीज़ कराएगा स्टैंड बाय से तब वोल्टेज आनी चाहिए। क्योंकि दोस्तों जब भी तो उसे परमिशन मिलेगी वोल्टेज देने के लिए, तो हमारे यहाँ पे एस टी बी की पाँच वोल्ट आनी चाहिए बस, और बाकी कोई दिक्कत नहीं है, वो हमारी जनरेट कर देगा वोल्टेज। तो यहाँ पे हमारी हम वोल्टेज को एक बार देखेंगे। देखिए अब दोस्तों हमारी ऑडियो वाली वोल्टेज नहीं आ रही है जो डायरेक्ट आ रही थी। तो एक बार हम दोस्तों क्या करेंगे, ऑन करने की कोशिश करेंगे, ऑन नहीं होता तो हमारे वायरिंग डायरेक्ट कर देनी है। तो मैं यहाँ पे पावर वाला दबा, देखिए दोस्तों वहाँ पे लाइन बंद हो चुकी है और यहाँ पे से पावर भी आ रही है इसमें।
देखिए ये दोबारा बंद होकर चल गया क्योंकि सीरीज बोर्ड में लगी है। तो एक बार मैं ऑन करने की कोशिश करता हूँ सीधी करके। दोस्तों इससे भी अगर आपका फॉल्ट क्लियर नहीं होता तो जितनी ये वायरिंग है यहाँ से लेकर मेन बोर्ड तक नीचे सोल्डिंग करके लगा दिए, हंड्रेड वन परसेंट आपका इस तरह सोल्यूशन हो जाएगा। फिर भी नहीं होता तो फ्लैश आईसी तक three point three voltage check कर लीजिए और उसे बोर्ड को फ्लैश कर लीजिए, आपका बोर्ड बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने आपको सभी टिप्स बता दिए हैं इसकी। अब मैं यहाँ पे एलईडी को इस तरह से कर रहा हूँ और मैं ऑन करने की कोशिश करता हूँ, वही रिमोट आपके सामने ऑन करता हूँ। देखिए दोस्तों वहाँ पे रेड लाइट बंद हो गई है और देखते हैं, देखिए दोस्तों हमारा एलईडी टीवी बिल्कुल ऑन हो चुका है। दोस्तों हमारा उसमें कनेक्टर में ही फॉल्ट था जिससे कि हमारी पूरी वोल्टेज एसटीबी की नहीं जा रही थी, यानी कि स्टैंड बाय से रिलीज होने वाली वोल्टेज बिल्कुल नहीं मिल रही थी, जिसकी वजह से ऐसी प्रॉब्लम आ रही थी। इसे बंद करके मैं दोबारा चला रहा हूँ इसको। और सीरीज बोर्ड में लगा हुआ था, सीरीज बोर्ड में सौ वाट का बल्ब है, दो सौ तो होना चाहिए था। तो दोबारा से तो देखो ऑन किया मैंने और देखिए स्क्रीन के साथ वीडियोकॉन आ चुका है। तो दोस्तों हमारी एलईडी टीवी यहाँ पे क्लियर हो चुकी है। तो दोस्तों मैंने बता दिया आपको, सबसे पहले आपको पावर वोल्टेज जो हमारे पावर सेक्शन है उसको चेक करना है, कोई डायोड वगैरह ओपन तो नहीं है या हमारी वोल्टेज बनना रही है नहीं बननी है। उसके बाद आईसी, अगर भी वोल्टेज ओके है और कनेक्टर भी ओके है, उसके बाद आईसी चेक करनी है आपको, flash IC. Flash IC BIOS IC की तरह होती है बड़ी, चार पिन इधर चार पिन इधर। तो दोस्तों प्रॉपर अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। तो दोस्तों मेहनत कीजिए, काम आपको सफल होगा, थोड़ा सा दिमाग लगाइए, ध्यान दीजिए, ज़रूर होगा। तो मेरे भाई आपको वीडियो पसंद है तो अपने वीडियो में दोस्तों लाइक ज़रूर मानता है और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। और एस के ब्लॉग का आपको डिस्क्रिप्शन में मिल, लिंक मिल जाएगा। धन्यवाद।